Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों आज का टॉपिक है खेल की सैद्धांतिक धारणाएं यानी khel ke siddhant यानी Theory of play. दोस्तों ये टॉपिक वेरी इंपॉर्टेंट है फिजिकल एजुकेशन किसी भी एग्जाम के लिए, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक ध्यानपूर्वक देखिएगा। आज आपको खेल के सभी सैद्धांतिक धारणाएं यानी सिद्धांत आपकी जबान पे हो जाएंगे, आज की बात आप कभी नहीं भूलेंगे। बस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो पहला सिद्धांत है अतिरिक्त शक्ति की धारणा, Theory of surplus energy. अतिरिक्त शक्ति की धारणा या इसको अविशेष ऊर्जा का सिद्धांत भी बोलते हैं, एंड इंग्लिश में Theory of surplus energy. तो इसके इंग्लिश वर्जन को भी ध्यान रखना वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कभी अतिरिक्त शक्ति या अविशेष ऊर्जा का सिद्धांत न बोल करके Theory of surplus energy बोलेगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इसलिए हिंदी और इंग्लिश वर्जन दोनों याद कर लीजिए, या इंग्लिश वर्जन याद कर लेंगे तो सबसे ज्यादा आसानी होगा। ठीक है, तो अतिरिक्त शक्ति की धारणा या अविशेष ऊर्जा के सिद्धांत यानी Theory of surplus energy, इसके प्रवर्तक जो है हर्बर्ट स्पेंसर और सीलर थे। कौन थे? हर्बर्ट स्पेंसर और सीलर। हर्बर्ट स्पेंसर जो है इंग्लैंड के थे और सीलर जर्मनी के थे। और सीलर ने इस सिद्धांत को 1873 में और स्पेंसर ने 1875 में किया। तो इसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी तरह का पूछा जाता है कि अतिरिक्त शक्ति की धारणा के सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है। ज्यादातर प्रवर्तक पूछा जाता है, ठीक है, और कभी-कभी उसके अंदर भी पूछ देता है। तो अतिरिक्त शक्ति अविशेष ऊर्जा का सिद्धांत के प्रतिपादक यानी Theory of surplus energy के प्रतिपादक कौन है? हर्बर्ट स्पेंसर व सीलर। ठीक है, हर्बर्ट स्पेंसर कहाँ के थे? इंग्लैंड के, और सीलर जर्मनी के थे। इसको भी ध्यान रखना जरूरी है। तो इस सिद्धांत के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, इनका क्या कहना है। इस धारणा के अनुसार जो है व्यक्ति अपनी अतिरिक्त शक्ति का व्यय करने के लिए खेलों की तरफ अग्रसर होता है। जो उसके पास अतिरिक्त शक्ति बचता है, जैसे कि एग्जाम्पल थ्रू इनका कहना है कि इनके अनुसार खेल शरीर की अतिरिक्त शक्ति को खर्च करने हेतु उपयोग में आते हैं। यह धारणा इस तथ्य को व्याख्या करती है कि बच्चे में इतनी शक्ति होती है जो रोजमर्रा के कार्य करने के पश्चात भी बच जाती है और उस बची हुई शक्ति का वह खेलों में उपयोग करता है। दूसरे शब्दों में यह कहा जाए कि जिस प्रकार प्रेशर कुकर से अतिरिक्त भाप सीटी के रास्ते बाहर निकल जाती है, उसी प्रकार मनुष्य की अतिरिक्त शक्ति जो है वो खेलों के माध्यम से बाहर निकलती है। ठीक है, तो ये था अतिरिक्त शक्ति और विशेष ऊर्जा का धारणा, यानी कि जो उसके पास अतिरिक्त शक्ति बचता है उसी का उपयोग वो खेलों में करता है। इसका मूल का बात यही है। ठीक है, तो इसमें दो क्वेश्चन बन सकता है कि अतिरिक्त शक्ति की धारणा या Theory of surplus energy के प्रवर्तक कौन है, तो हर्बर्ट स्पेंसर और शीलर।
ठीक है, और इसका एग्जाम्पल कुछ देकर के भी क्वेश्चन पूछ सकता है, जैसे कि व्यक्ति अपनी अतिरिक्त शक्ति का व्यय करने के लिए या वो बची हुई एनर्जी को का खेल में उपयोग करता है या किस सिद्धांत में कहा गया है, तो अतिरिक्त शक्ति की धारणा या Theory of surplus energy इस प्रकार से भी पूछ सकता है, इसलिए आपको गहराई से पढ़ना बहुत आवश्यक है। ठीक है, नेक्स्ट है भविष्यदर्शी की धारणा। नेक्स्ट है भविष्यदर्शी की धारणा या पूर्वानुमानित धारणा, इसको इंग्लिश में कहते हैं Anticipatory theory या प्री एक्सरसाइज थ्योरी। ठीक है, Anticipatory theory या प्री एक्सरसाइज थ्योरी भी इसको कहा जाता है। इसके प्रवर्तक है कार्ल ग्रूस अठारह सौ अंठानवे में। ठीक है, और यह इस धारणा को, इस सिद्धांत को पूर्वाभ्यास व तत्परता के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और एक तैयारी का नियम भी इसको कहा जाता है, तैयारी का सिद्धांत भी कहा जाता है। ठीक है, पूर्वाभ्यास व तत्परता के नाम से भी इसको जाना जाता है भविष्यदर्शी धारणा को, एंड तैयारी का सिद्धांत भी इसको कहा जाता है। तो इसके प्रवर्तक कार्ल ग्रूस है अठारह सौ अंठानवे। इन्होंने दो पुस्तक लिखी थी, क्रीड़ा तथा मानव क्रीड़ा, कार्ल ग्रूस ने। और इन्हीं पुस्तकों के अनुसार उन्होंने जीवन के कार्य को संपन्न करने का पूर्ण उदाहरण उनके अनुसार खेल ही है। यही वह माध्यम है जिनके द्वारा प्रवृत्ति उभर कर बाहर आती है, यानी उनके अनुसार कहना है कि खेल ही वह माध्यम है जिसके द्वारा प्रवृत्ति उभर कर सामने या आती है या बाहर आती है, स्थित तथा आंदोलित होती है। दूसरे शब्द में उन्होंने कहा है कि खेल द्वारा व्यक्ति का भविष्य क्या हुआ, प्रतिबिंबित होता है। बच्चों का जैसे कि इसका एग्जाम्पल है कि जब बच्चों जब छोटे छोटे होते हैं तो वो मिट्टी के घर बनाते हैं, जैसे कि लड़ लड़के जो होते हैं अध्यापक का नकल करते हैं, अध्यापक बन के खेल खेलते हैं, या डॉक्टर, पुलिस आदि की नकल उतारते हैं। लड़कियां जो है गुड़ियों के शादी रचाती हैं। इसी प्रकार की बात का परिचय वो इसी प्रकार की बात का परिचय देती हैं कि वो बच्चे जो हैं अपने अपने भावी जीवन की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, इसी अतिरिक्त कार्ल ग्रूस ने इसके अतिरिक्त कार्ल ग्रूस ने डार्विन के विकासवाद के सिद्धांत को खेल पर लागू किया। ठीक है, इसे जीवन की तैयारी का साधन माना है। ठीक है, इसे जीवन का तैयारी का साधन माना है, इसलिए इसको तैयारी का सिद्धांत भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये था भविष्यदर्शी पूर्वानुमानित धारणा, Anticipatory theory या प्री एक्सरसाइज थ्योरी, इसके प्रवर्तक है कार्ल ग्रूस, इतना ध्यान रखना है। ठीक है, और इसे पूर्वाभ्यास या तत्परता के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है मनोरंजनात्मक धारणा यानी Recreational Theory. इसके प्रवर्तक हैं लेजारस, लॉर्ड केन्स तथा जी डब्ल्यू पैट्रिक।
लॉर्ड केम्स तथा जी डब्ल्यू पैट्रिक का ज्यादा नाम आता है। तो इसके प्रवर्तक कौन है? लॉर्ड केम्स तथा जी डब्ल्यू पैट्रिक, ठीक है। और ये, ये धारणा जो है बहुत बार मतलब बार बार पूछा जाता है Recreational Theory के प्रवर्तक कौन है, तो लॉर्ड केम्स तथा जी डब्ल्यू पैट्रिक 1916 में इन्होंने बनाया इस थ्योरी को, ठीक है। तो इनका मानना था कि मनोभाव, मनोरंजन जो है एक मनोभाव है। मनोरंजन क्या है? एक मनोभाव है जिसकी उपस्थिति जो है किसी न किसी प्रक्रिया में अवश्य होती है हर एक व्यक्ति में। खेल जो है थकान दूर करता है, ताजगी प्रदान करता है। पूरे दिन शारीरिक और मानसिक कार्य करने के पश्चात भी व्यक्ति जब खेलता है तो उसकी थकान दूर हो जाती है और उसमें नई शक्ति प्रवाहित होने लगती है, जिसके फलस्वरूप व्यक्ति को आनंद तो मिलता ही है, साथ ही साथ नई शक्ति भी मिलती है। तो ये था मनोरंजनात्मक धारणा यानी Recreational Theory, जिसके प्रवर्तक है लॉर्ड केम्स, जी डब्ल्यू पैट्रिक। इतना आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट थ्योरी है पुनः अवलोकन धारणा या पुनर्कथन सिद्धांत या पुनरावृत्ति का धारणा यानी Recapitulatory theory, ठीक है। इसके प्रवर्तक, पुनः अवलोकन धारणा के प्रवर्तक हैं जी स्टेनली हॉल, ठीक है, जी स्टेनली हॉल। तो इस धारणा का कहना है कि व्यक्ति जो पूर्व में सीखा रहता है, जो पूर्व का अनुभव होता है, उसी को भविष्य में वो क्या करता है, दोहराता है, ठीक है। तो इनका कहना है कि मनुष्य, मनुष्य खेल के द्वारा मानव जाति के पूर्व अनुभवों को पुनः अनुभव करता है। उनका विचार था कि खेल के द्वारा व्यक्ति मानव जाति के पूर्व अनुभवों को फिर से जीने में उपयोग लाता है। मानव जाति की प्रारंभिक क्रियाएं जैसे फेंकना, लटकना, शिकार करना, धनुष बाण का उपयोग करना, जंगलों में घूमना आदि क्रिया मानव के खून में ही बसी हुई है। वह इन प्रारंभिक प्रवृत्तियों को छोड़ नहीं पाता है, बल्कि इनकी संतुष्टि चाहता है और इस संतुष्टि का साधन है खेल। यह धारणा भविष्यदर्शी की धारणा के बिल्कुल विपरीत है, क्योंकि भविष्यदर्शी की धारणा के अनुसार खेल द्वारा मनुष्य भविष्य की तैयारी करता है, परंतु पुनः अवलोकन की धारणा इस बात में विश्वास करती है कि खेल द्वारा व्यक्ति अपने प्राचीन को दोहराता है, यानी प्राचीन में जो कुछ भी सीखा हुआ होता है, अब जो मूल प्रवृत्ति होती है उन सबको दोहराता है, ठीक है। इस प्रकार पुनः धारणा के प्रवर्तक कौन है? स्टेनली हॉल, ठीक है। और इसका मूल बात है कि ये पूर्व अनुभवों को पुनः अनुभव करता है, ठीक। नेक्स्ट सिद्धांत है मनोविश्लेषणात्मक धारणा, साइको एनालिटिक थ्योरी, जिससे सबको मालूम होगा कि मनोविश्लेषणात्मक धारणा साइको एनालिटिक थ्योरी को किसने दिया, ठीक है, तो सिगमंड फ्रायड ने दिया। इस सिद्धांत को किसने दिया? सिगमंड फ्रायड ने 1900 में इस सिद्धांत को दिया, ठीक है। इस धारणा की रचना आनंद सिद्धांत से परे, beyond the pleasure principle, Freud ने खेल सिद्धांत के रूपरेखा 1920 के रूप में प्रस्तुत की, ठीक है। इनका कहना था कि इनके अनुसार मनुष्य खेल के द्वारा अपनी दबी हुई भावनाओं और इच्छाओं को पूरा करता है। उनका कहना था कि काम भावनाओं को जीवन की सभी क्रियाओं का केंद्र माना है। इन्होंने काम भावनाओं को जीवन का सभी क्रियाओं का केंद्र माना है फ्रायड ने। अब खेलों द्वारा ही दबी हुई भावनाओं को संतुष्ट करता है बालक, ठीक ना, और इस संतुष्ट करता है। उसने जिसमें उसने विकृति रूप से खेलों को एक पुनरावृत्ति बाध्यता की स्थिति बताया है। उन्होंने कहा है कि बालक निरंतर अपने किसी अनुभव को बार बार दोहराने के इच्छुक रहता है। ठीक है, तो इस प्रकार इन्होंने क्या कहा है कि जो खेल होता है, खेलों के द्वारा दबी हुई भावनाओं को संतुष्ट करना चाहता है, बस इनका काम कहना यही था। ठीक है ना। तो इस प्रकार मनोविश्लेषणात्मक धारणा यानी साइको एनालिटिक थ्योरी के प्रवर्तक कौन है? सिगमंड फ्रायड। इन्होंने उन्नीस सौ में इस सिद्धांत को दिया था। नेक्स्ट थ्योरी है रेचन विरेचन धारणा या मनोभावों का सिद्धांत यानी कैथेटिक थ्योरी, कैथेटिक थ्योरी। ठीक है, विरेचन यानी रेचन विरेचन धारणा या मनोभावों का धारणा या कैथेटिक थ्योरी इंग्लिश में कहते हैं। तो इसके प्रवर्तक हैं अरस्तु। इसके प्रवर्तक क्या है, कौन है? अरस्तु है। इसको शुद्धिकरण की धारणा भी कहते हैं। ठीक है, शुद्धिकरण की धारणा भी कहते हैं। इनका कहना था अरस्तु का, इस सिद्धांत के अनुसार रेचन विरेचन यानी कैथेटिक थ्योरी यानी मनोभावों के सिद्धांत के अनुसार कि स्वभाव की दृष्टि से खेल क्रीड़ा है। रेचन का अर्थ शोधन होता है यानी शुद्धिकरण। रेचन का अर्थ क्या होता है? शोधन यानी शुद्धिकरण होता है। कभी कभी पूछ सकता है कि रे, रेचन विरेचन के सिद्धांत में रेचन का क्या अर्थ है, तो शोधन यानी शुद्धिकरण होता है, जिसका अधिकतर उपयोग संवेगों के संदर्भ में किया जाता है। तो जिसका शुद्धिकरण होता है उसका अर्थ इस, जिसका अधिकतम उपयोग संवेगों के संदर्भ में किया जाता है। इस विरेचन धारणा की रचना उन्होंने दुखांत नाटक पर विचार करते हुए अरस्तु ने कहा है कि यह नाटक आत्मा का परिष्कार करता है। यानी ये दुखांत नाटक क्या करता है? आत्मा का परिष्कार करता है। इससे तात्पर्य यह है कि यह गलत चीजों का विरोध करता है। इसी धारा पर आधारित खेल पर लागू करते हुए उन्होंने कहा है कि खेल मनुष्य की मौलिक प्रवृत्तियों जैसे लड़ना, क्रोध करना आदि का परिष्कार करता है। ठीक है, तो यह था विरेचन यानी रेचन विरेचन की धारा यानी कैथेटिक थ्योरी, थ्योरी जिसके प्रवर्तक हैं अरस्तु। नेक्स्ट सिद्धांत है सामाजिक धारणा यानी सोशल थ्योरी। इसके भी प्रवर्तक हैं थ्योरी आ, क्या कहते हैं अरस्तु। यानी रेचन विरेचन कैथोलिक थ्योरी एंड सामाजिक धारणा सोशल थ्योरी दोनों के प्रवर्तक कौन है? अरस्तु है। ठीक है, दोनों के प्रवर्तक क्या है? अरस्तु है। तो सोशल थ्योरी में इनका क्या कहना है कि समाजशास्त्री और सामाजिक मनोवैज्ञानिकों ने खेल को मनुष्य के सामाजिक व्यवहार का एक अत्यंत महत्वपूर्ण भाग माना है। इनके अनुसार खेल मनुष्य का सामाजिकरण करता है। खेल के ही माध्यम से व्यक्ति को मान्यता मिलती है तथा वह समाज के में एक प्रतिष्ठित स्थान प्राप्त करता है। खेल उसे समाज में रहना सिखाता है और समाज में स्वीकृति प्राप्त करने की भी गुण प्रदान करता है। ठीक है, तो ये विरेचन विरेचन या, या रेचन विरेचन या मनोभावों की धारणा यानी कैथेटिक थ्योरी एंड सामाजिक धारणा सोशल थ्योरी दोनों के प्रवर्तक कौन है? अरस्तु हैं। नेक्स्ट है खेल ही जीवन है की धारणा। ठीक है, खेल ही जीवन है की धारणा यानी प्ले is life theory के प्रवर्तक कौन है? जॉन डीवी। ये वेरी इंपॉर्टेंट है और हर बार पूछा जाता है जॉन डीवी की या सिद्धांत खेल ही जीवन है की धारणा किसने दिया या प्ले is life theory को प्रवर्तक कौन है? तो जॉन डीवी। ये एक नवीनतम धारणा है और एक क्रिया को ही जीवन का केंद्र मानते थे, क्रिया को ही जीवन का केंद्र मानते थे और यह क्रिया पर आधारित सिद्धांत है। जीवधारी होने के कारण मनुष्य प्राकृतिक रूप से तत्पर, इनका कहना है कि जीवधारी होने के कारण जो है मनुष्य जो है प्राकृतिक रूप से तत्पर रहता है। बुद्धि काल में उसकी तत्परता खेलों के रूप में होती है। यह खेल जीवन भर विभिन्न रूप धारण करके मनुष्य की सक्रियता को बनाए रखते हैं। जैसे जैसे मनुष्य बड़ा होता है वैसे वैसे ही खेलों का रूप क्या है, बदलता रहता है। तो ये ये सिद्धांत है खेल ही जीवन है की धारणा यानी प्ले is life theory. इसके प्रवर्तक जॉन डीवी। तो सबकी सभी के प्रवर्तक को ध्यान में आपको रखना बहुत जरूरी है और उसके अंदर वो क्या कहे हैं, उस क्या सिद्धांत देना चाहते हैं उसको भी ध्यान रखना जरूरी है, लेकिन उसके प्रवर्तक को ध्यान में रखना अति आवश्यक है। तो नेक्स्ट सिद्धांत है निसर्ग अनुष्ठान का धारणा। निसर्ग अनुष्ठान के धारणा के प्रवर्तक जो है रूसो हैं। इनको प्रकृतिवादी भी कहा जाता है क्योंकि प्रकृतिवाद के जनक जो है रूसो हैं। ये प्रकृति के ज्यादा करीब चीजों को ऑब्जर्व करते हैं। तो ये इनकी पुस्तक का नाम था इमाइली, जो प्रसिद्ध निबंध था। ये इन्होंने उन्नीस सौ बहत्तर में इस पुस्तक को लिखा था। ठीक है, इसी पुस्तक में इन्होंने समझाया है कि बच्चे अपने विकास के दौरान विभिन्न अवस्थाओं से गुजरते हैं, जिसमें शिक्षा भी एक अवस्था है। रूसो का विचार था कि खेल नैसर्गिक यानी प्राकृतिक है तथा प्रकृति ने इसे शरीर के साथ साथ इंद्रियों के विकास के साधन के रूप में भी प्रस्तुत किया है। रूसो ने खेल तथा शिक्षा के बीच संबंधों के लिए प्लेटो की विचारधाराओं का सहारा लिया और कहा कि बच्चे की शिक्षा खेल ही खेल के ही माध्यम से होनी चाहिए। उनका विश्वास था कि बच्चे चाहे जो भी खेल खेले उसमें कहीं न कहीं अनुदेश या शिक्षा का तत्व अवश्य छिपा हुआ होता है। उनका यह भी मानना था कि खेल खेल में जो बच्चे सीखते हैं वह कक्षा के अंदर होने वाली पढ़ाई से अधिक मूल्यवान होता है। ठीक है, इस धारणा की सराहना करते हुए विलियम मैकडूगल ने यह कहा है, इस धारणा की सराहना करते हुए विलियम मैकडूगल मैकडूगल ने यह कहा है कि खेल एक सामाजिक क्रिया है जिसकी जड़ें निसर्गों यानी जो प्राणी व्यवहार के मूल चालक होते हैं में स्थित होती हैं। देखिए इसमें दो तीन क्वेश्चन बन जाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन तो निसर्ग अनुष्ठान सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? तो रूसो। और प्रकृति यानी खेल नैसर्गिक यानी प्रकृति है, प्रकृति ने इसे शरीर के साथ साथ इंद्रियों के विकास के साधन के रूप में प्रस्तुत किया है। तो खेल एक नैसर्गिक नैसर्गिक है, प्रकृति प्राकृतिक है। तो इस बात को किसने कहा है? तो रूसो ने कहा है। एंड खेल एक सामाजिक क्रिया है जिसे निसर्गों में स्थित होते हैं, जो प्राणी व्यवहार के मूल चालक होते हैं, तो सामाजिक क्रिया कहे हैं मैकडूगल ने। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी गहराई से अगर पूछेगा तो पूछ सकता है। तो नेक्स्ट सिद्धांत है, तो इस प्रकार नैसर्गिक अनुष्ठान, निसर्ग अनुष्ठान सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? रूसो। नेक्स्ट सिद्धांत है संज्ञानात्मक धारणा। नेक्स्ट सिद्धांत क्या है? संज्ञानात्मक धारणा यानी कॉग्निटिव थ्योरी। इसके प्रवर्तक है जीन पियाजे। जहां पे संज्ञानात्मक या कॉग्निटिव थ्योरी की बात आती है तो वहां तुरंत आप सभी जानते ही होंगे कि संज्ञानात्मक धारणा या कॉग्निटिव थ्योरी के प्रवर्तक कौन है? जीन पियाजे। ये स्विस के वैज्ञानिक थे। कहाँ के? स्विस के वैज्ञानिक थे, ठीक है, जिन्होंने खेल तथा मानव बुद्धि के मध्य गहरा संबंध बताया, ठीक है। उन्होंने कहा है कि खेल से ही बालक बाह्य वातावरण से अपना संबंध स्थापित करता है और बालक को खेल से सकारात्मक आनंद प्राप्त होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सिद्धांत है अहम विस्तारण धारणा। अहम विस्तारण धारणा के प्रवर्तक है लेंज और कालेपाड़ी, ठीक है। अहम विस्तारण धारणा के प्रवर्तक कौन है? लेंज तथा कलेपाड़ी। लेंज का नाम ज्यादा आता है, ठीक है। तो अहम विस्तारण धारणा के प्रवर्तक लेंज है और कालेपाड़ी, ठीक है। इनके विचार के अनुसार कि प्रकृति की दृष्टि से खेल द्वारा अहम को पूर्णता प्रदान की जाती है। दूसरे शब्दों में कहा जाता है कि अहम तथा शेष व्यक्तित्व के कारकों को खेले द्वारा पूर्णता में परिवर्तित करना या विकसित करना संभव होता है। तो इनका मेन बात यह है कि प्रकृति की दृष्टि से खेल द्वारा अहम को पूर्णता प्रदान किया जाता है। और नेक्स्ट सिद्धांत से लास्ट सिद्धांत है सहज प्रवृत्ति की धारणा, ठीक है, instinct practice theory. Instinct practice theory, सहज प्रवृत्ति की धारणा। इसके प्रवर्तक हैं विलियम मैकडूगल। इसके प्रवर्तक कौन है? विलियम मैकडूगल, ठीक है। इन्होंने समाज मनोविज्ञान के अंतर्गत यह समझाया है कि हमारी जो सहज प्रवृत्ति होती है किसी क्रिया के लिए प्राथमिक अभिप्रेरणा का कार्य करती है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है कि हमारी जो सहज प्रवृत्ति होती है वो किसी क्रिया के लिए प्राथमिक अभिप्रेरणा का कार्य करती है। तो किसी जो सहज प्रवृत्ति होती है किसी क्रिया के लिए प्राथमिक अभिप्रेरणा का कार्य करती है। तो क्वेश्चन इस प्रकार से भी कभी पूछ सकता है, बन सकता है कि किसी क्रिया के लिए प्राथमिक अभिप्रेरणा का कार्य कौन करती है, तो सहज प्रवृत्ति करती है। और सहज प्रवृत्ति यानी इंस्टिंक्ट प्रैक्टिस थ्योरी के प्रवर्तक कौन है? विलियम मैकडूगल। ठीक है, तो इस प्रकार हमने खेल के सैद्धांतिक धारणा यानी Theory of play के बारे में समझा। हमने कुल बारह थ्योरी के बारे में इस वीडियो में पढ़ा है। तो सबसे पहले मैंने हम लोगों ने पढ़ा है कि अतिरिक्त शक्ति अविशेष ऊर्जा का सिद्धांत के प्रवर्तक हर्बर्ट स्पेंसर व सीलर है। भविष्यदर्शी धारणा पूर्वानुमानित धारणा के यानी एंटीसिपेटरी प्री एक्सरसाइज थ्योरी के प्रवर्तक कौन है? कार्ल ग्रूस। मनोरंजनात्मक शिथिलन धारणा यानी Recreational Theory के प्रवर्तक कौन है? लॉर्ड केम्स तथा जी डब्ल्यू पैट्रिक। पुनः अवलोकन या पुनर्कथन या पुनरावृत्ति की धारणा यानी Recapitulatory theory के प्रवर्तक कौन है? जी स्टेनली हॉल। मनोविश्लेषणात्मक धारणा के प्रवर्तक सिगमंड फ्रायड। विरेचन रेचन विरेचन धारणा यानी कैथेटिक थ्योरी एंड सामाजिक धारणा सोशल थ्योरी के दोनों के प्रवर्तक कौन है? अरस्तु। और खेल ही जीवन है कि धारणा प्ले is life theory के प्रवर्तक कौन है? जॉन डेवी। निसर्ग अनुष्ठान धारणा के प्रवर्तक रूसो। संज्ञानात्मक धारणा यानी कॉग्निटिव थ्योरी के प्रवर्तक जीन पियाजे। अहम विस्तार धारणा के प्रवर्तक लैंज। और सहज प्रवृत्ति की धारणा यानी इंस्टिंक्ट प्रैक्टिस थ्योरी के प्रवर्तक हैं विलियम मैकडूगल। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। ये एक से दो बार इस वीडियो को देख लेंगे तो आज के बाद कभी नहीं भूलेंगे खेल के सिद्धांतों को। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो रहेगा व्यक्तित्व यानी पर्सनालिटी पर, ठीक है। व्यक्तित्व के जो वर्गीकरण है हिपोक्रेट्स द्वारा, क्रेस्मर द्वारा, सेल्डन द्वारा, ठीक है, जो सोमेटो टाइप है उन सब के बारे में अच्छे से बताऊंगी। तो दोस्तों फिजिकल एजुकेशन से संबंधित कोई भी टॉपिक के बारे में कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट में जरूर बताइए, मैं उसका डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। तो यदि आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।